हेलो, मैं अभिनव बिंद्रा हूँ। मैं जानना चाहता हूँ कि खेल कूद को हमारे समाज का एक स्वाभाविक हिस्सा कैसे बनाया जाए। युवाओं के चौतरफा विकास के लिए खेल महत्वपूर्ण है, जो शारीरिक, सामाजिक और भावनात्मक स्वास्थ्य को बढ़ावा देने के साथ साथ टीम वर्क और खेल भावना को भी बढ़ावा देते हैं। हम कैसे ऐसा आंदोलन तैयार कर सकते हैं जो हमारे देश के युवाओं को खेल की तरफ ले जाए?
Namaskaram, Abhinav.
खेल के बारे में सबसे अच्छी चीज ये है कि आप पूरी भागीदारी के बिना नहीं खेल सकते।
The essence of life is in our involvement.
जीवन का सार हमारी भागीदारी में है, तो खेल भागीदारी की मांग करता है। आप आप भागीदारी के बिना स्कूल या कॉलेज जा सकते हैं, आप भागीदारी के बिना ऑफिस जा सकते हैं, आप भागीदारी के बिना शादी तक कर सकते हैं, मगर आप भागीदारी के बिना खेल नहीं सकते, क्योंकि खेल भागीदारी के बिना कारगर नहीं होता। कुछ भी वैसा नहीं होगा जैसा आप चाहते हैं। जब आप बॉल को किक करते हैं या हिट करते हैं या एक बुलेट शूट करते हैं, आप जानते हैं कि पूरी भागीदारी के बिना वो वहाँ नहीं जाएगी जिधर आप उसे भेजना चाहते हैं। समाज में आप अपनी नाकामयाबी का दोष किसी और पर डालकर उसे छिपा सकते हैं। खेल में यह साफ साफ नजर आता है कि आप जो कर रहे हैं उसके लिए आप जिम्मेदार हैं, वरना वो काम नहीं करेगा। तो खेल का सबसे अच्छा पहलू यही है। क्या इसे हमारे जीवन में भी आना चाहिए? बिल्कुल। खेल को इस देश का हिस्सा कैसे बनाएँ? हाँ, हम ग्रामीण स्तर पर इस पर काम कर रहे हैं। हम इसमें सभी खिलाड़ियों की मदद चाहते हैं। जो लोग अपना प्रोफेशनल खेल जीवन पूरा कर चुके हैं वो इसमें हिस्सा लें, ताकि ग्रामीण भारत में खेल को लाया जा सके, क्योंकि देश की 70 प्रतिशत आबादी वहीं है।
We are conducting what is called as Gramotsavam.
हम ग्रामोत्सवम आयोजित करते हैं, जिसमें हजारों गाँव खेलों में हिस्सा लेते हैं। हमें देश भर में इसे लाना चाहिए। ग्रामीण भारत को खेलों में शामिल किए बिना भारत खेलों में एक महान देश नहीं बन सकता।